नमस्कार इंडिया न्यूज में आपका स्वागत है उत्राखंट देश का ऐसा पहला राज्य बनने वाला है जो यूसीसी को जल्दी लागू कर सकता है उत्राखंट विधान सभा में यूसीसी यानि यूनिफॉर्म सिविल कोड विधेयक पेश भी किया जा चुका समान नाग सहीता का ये विधेयक पेश किया था समान नागरिक सहीता आखिर है क्या लेकिन अब इसका पूरे देश में फिरसे एक बार विरोध शुरू हो खास तोर से अलपसंख्यक समुधाय और मुस्लिम समुधाय में इसका विरोध है तो जानना जरूरी है कि आखिर समान नागरिक सहिता यानि यूनिफॉर्म सिविल कोड है क्या समान नागरिक सहिता के तहट जाती धर्म और लिंग के उपर उठकर सभी नागरिकों के लिए एक समान विवा, तलाक, गुजारा भत्ता, संपत्ती और उत्रा अधिकार के कानून लागू होते हैं आजादी के बाद UCC लागू करने वाला उत्राखंड देश का पहला राजे होगा, हालांकि गोवा ऐसा राजे है जहां पर पहले से ही ये कानून लागू है, गोवा पर पुर्तगाल के कबजे के समय से ही UCC लागू है अब बात विरोध की भी कर लेते हैं, मुसलिम समुदाय के एक प्रमुख संगठन, जमियत उलेमाय हिंद के प्रमुख मौलाना अर्शद मदिनी ने इस पर विशेश तोर से अपना विरोध जताया है और उन्होंने कहा है कि ये भेद भाव पूर्ण है मौलाना मदिनी का कहना है, जब इस बिल के अंदर अनुसुचित जनजातियों को कानून में विशेश छूट दी गई है तो फिर अलप संख्य को यानि के मुसलिम को इस धारा के तहत क्यों नहीं छूट दी जा सकती गौरतलब है कि समान नागरिक सहिता के अंदर अनुसुचित जनजातियों को विशेश छूट है जिसके अनुसार इसी पर मदिनी का कहना है कि सम्मिधान की धारा 25 और 26 के तहत मुसल्मानों को धार्मिक स्वतंतरता क्यों नहीं दी जा सकती तो ऐसे में सवाल उठता है कि क्या भारत में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होना चाहिए या नहीं बी आर अम्मेटकर ने इस पर क्या कहा था? सम्मिधान बनाते वक्त बी आर अम्मेटकर ने कहा था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड वांचनिय है लेकिन फिलहाल इसे स्वेच्छिक रखा जाना चाहिए बस यहीं से वो विवाद है कि अगर उसी वक्त यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो जाता तो पूरे देश में एक ही कानून होता लेकिन उस वक्त इसे स्वेच्छिक यानि के जिसकी इच्छा हो वो स्विकार करे जिसकी इच्छा ना हो वो स्विकार ना करे तो उसी आधा पर अलग अलग धर्म संप्रदाय और जातियां अपने अपने कानून के हिसाब से शादी ब्याहत तलाक के मैटर्स को डील करते रहे अब इसका नुकसान किया है विरोधियों का कहना है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का सबसे बड़ा नुकसान जनजातियों को उठाना पड़ अब इतनी बात तो विरोध की हुई अब जान लेते हैं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के फाइदे क्या हैं इसके फायदे सबसे ज़्यादा विवाह, तलाक, बच्चा गोद लेने और संपत्ति के बटवारे जैसे तमाम विश्यों में बहुत काम के होंगे हर नागरिक को इसके तहट एक समान अधिकार मिलेगा और उनके लिए एक ही कानून होगा तो कुल मिलाकर अभी समान नागरिक सहिता विवादों के घेरे में है लेकिन एक ना एक दिन इसको लागू होना ही है इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेज करना ना भूले